इन फैमिली करनी थी बैटा, तो नाइट्रोजन फैमिली में कुछ जन्रल पॉइंट किये से हम लोगों ने, इन जन्रल पॉइंट में प्रियोडिक टेबल के हिसाफ से अगर हम देखें, सबसे पहले अटोमिक मास, अटोमिक मास से भी आगे आप देलो, सबसे पहले कोवलेंट रेडियस, देखो पहले की 70, दूसरे की 110, 121, 141, 148, तो डाउन दा ग्रुप, डाउन दा ग्रुप आप देख लिए, आपने साइज जो हो रहा है, रेगूलर्ली इंक्रीज हो रहा है, यह डिक्रीज हो रहा है, यह देख सकते हैं, साइज, आईज, दा ग्रुप ते खो के तो बटा टिक्रीज होगा, और यह दिख रहे होगा, कोबिनट इंक्रीज, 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 विक्रोज, शैल नमर इंक्रीज हो रहा है, 70, 100, 10, 120, 120, 120, 120, 120, अब इसके बाद बेटा आता है, कि कोबिनट रेडियस के बाद, साइज के बाद हम देखते हैं, आईपी वेल्यू, आईनाइशन पोटेंशल जिसको हम बोलते हैं, आईपी वेल्यू, आईपी वेल्यू चेक करो बटा, आईनाइशन एनर्जी भी बोलके हैं, पहले की देखो, 1402, फिर देखो, 1012, 947, 834, 703, तो डाउन दा ग्रोप, रेगुलर टेंट दिखरा है आपको बटा, राउन दा ग्रूप, आईपी वेल्यू डिक्रीज हो रही है, आईपी वेल्यू के बाद, साइज के बाद, आईपी वेल्यू के बाद, जो पॉइंट आता है बटा, हो हमारा का एलेक्रों नेगतिविटी, एलेक्रों नेगतिविटी दे एक्सेटेविटी अप, 3, 2.1, 2, 1.9, 1.9, तो एलेक्रों नेगतिविटी दाउन दा ग्रोप, डिक्रीजिज हो रही है, एलेक्रों नेगतिविटी दिक्रीजिज होगी, यहां तक तो कोई बड़ा इश्यू है नहीं, यह तो जर्नली पता भी लग रहे थे पॉइंट, और इनमें कोई बड़ा पॉइंट नहीं है, बड़ा पॉइंट आता है मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट में, जब आप मेल्टिंग पॉइंट देखोगे यह वागा पॉइंट देखो, पहले नाइट्रोजन का मेल्टिंग पॉइंट ऐ 63, फिर फास्फोरस का है 317, 1089, फिर देखो डाउन होगी, 9045, तो इसका मतलब सबसे पहले इसका आया, नाइडरोजन, फिर उसके बाद आया, फास्वारस, और उसके जश्ट बाद आया, बिसमित, ये बड़ा, जो है, इर्रेगुलर है, तो यही की याद करने वाली है, फिर SB का, और फिर आसे नहीं का, मेल्टिंग और देखोगे, यह आज दरनेला प्धेवेटविता मल्टिंग ऐऊन, अमल्टिंग क्वाइन, सबसे पहले हो, इस नाइडरोजन, फास्फोर स्पॉरज, आर्सेनिक, एंटीमने, बिसमित, ये होगे, यार्न, हैर्णग गर्या, जिया ना, नाइडरोजन, में अगर मैं याद करूं कि यшिपे का न्योटर जाएगा नाइट्रोयरूजन नाम बून से चण से पड़ जोग से इंची सुब्स और लेखत Jesus से एक दम थैंनकर आ किमिड़ के बाद है एंठी मैं अब देखो कितने एर्रेगुलर ट्रेंड है बटा ये एक्जाम में पुछा जाता है मैल्टिंग पॉइंट MP इसको याद कर लो किसी ट्रिक से याद कर लो बटा कोई ट्रिक याद कर लो N, P, B, I, S, B, A, S तो हम याद कर सकते हैं नागपूर के याद कर सकते हैं ऐसे हो 15 चीनल के सामने पूँट आश्यू तो नागपूर का एं नाइट्रोजन पंचायत बहुन का पी फास्फोरस बहुन का भी आई सामने काईस भी आशू काईस इस ट्रेंड से हम याद रख सकते हैं यह हम याद कर सकते हैं कि मेल्टिंग पॉंट जो रहेगा नायटरोजन फैमली के मिंबर का क्या रहेगा कि दायटरोजन का सबसे कम रहेगा उस ज़्यदा फास्पोरस फिर बिल्कुल एर्रगूलर रहेगा तो पिर इसके बाद बिस्मत के बाद एंक एंटिमनी एंटिमनी के बाद आर्सेनी तो यह आप मेल्टिंग पॉंट याद कर सकते हैं अब याद रखना है, melting point, nitrogen, phosphorus वालों के लिए, यह है विगा, क्योंकि सीधा सा creming waste पर है, लेकिन मैं आपको trick सिखा सकता हूँ, बट याद आपको करना मेटेंगा, nitrogen के बाद boiling point, देखो boiling point regular है, देखो 71, 554, 888, 860, 837, यहाँ फरक आजाएगा, boiling point जो देखो गया, boiling point, increase is down the group, except एक है, boiling point of bismith, 1837, 1860 को down, यह नहीं, except भी कहा है, data यह देखो, 888, 1860, 1837, तो generally down, boiling point increase ता group लग रहा है, हाँ, एक्सेप्ट होगे है, boiling point of bismith से greater than, जो boiling point है, वो antimony, यह exception होगे है, क्योंकि इसका 1837, 1866, 1860, 1837, तो generally हम क्या कर सकते हैं, हम यह आद रख सकते हैं, melting point और boiling point में एक point मिला में, कि जो nitrogen family के member हैं, उसमें irregularity, irregularity याज करने के बाद, फिर आप अज़र melting point, boiling point में, allotrop, allotrop में हम क्या है, all element of group 15 elements, allotropy, show allotropy, except nitrogen, यह question हो जाएगा, nitrogen को छोड़के, बाकी सारे के सारे allotropy, show कर रहे है, allotropy का बतलब क्या होता है, अगर अभी पता करना हूँ, अगर एक एक से ज़्यादा, element form के अंदर agist करता है, then, हम बेटा बो, बेटा बोलते हैं, कि वो allotropy show कर रहा है, तो nitrogen कभी allotropy show न करता, nitrogen के अलावा जितने भी होते हैं दूसरे, वो allotropy show करते हैं, इसके बाद बेटा के खाँ, इस compound आ जाते हैं, इसके nitrogen family के कोड़ कों से compound हैं, सबसे पहरी बात है कि nitrogen जो है, अपनी family के बाकी member से बिलकुल अलाग है, anomalous property of nitrogen है, nitrogen gas है, बाकी सारे को solid है, इसका reason क्या है कि nitrogen का small size, high electron negativity, high ionization enthalpy, और absence of vacant deorbidity, यह ऐसे character हैं, जो nitrogen को अपनी family से जो है, अलग show करते हैं, one by one में आप से, अब यहां कैसारा कुछ focus यह करूँगा, शायद आज का सारा class यह खतम हो जाए इसकी point पर, इस point पर discussion करने में, जैसे देखो, nitrogen पहला member है बेटा, nitrogen exists as diatomic molecule with triple bond, then the bond enthalpy is very high, but fast force, arsenic, antimony form, single bond which is with form, metallic bond and element, nitrogen जो होता है, nitrogen आपको मिलेगा, nitrogen gaseous में, nitrogen triple bond की form में मिलेगा, nitrogen इसलिए मिलता है कि N2 gaseous होता है, कफी stable molecule है, बाकी और कोई form आपको नहीं मिलेगा, अब कहता है, केटी नेशन, केटी नेशन एक power होती है, self, कई बेटा, terminology आती जाएगी, पता भी होगी, पता नहीं नहीं पता होगी, लेकिन मेरा फर्ज बनता है कि मैं आपको बताऊं, केटी नेशन का मतलब यह होता है, कि केटी नेशन जो होता है, तो self, प्रोपर्टी होता है, तो self-linkage प्रोपर्टी में nitrogen कुछ और के बाकी सब में मिलता है, के नेशन त Jup realistically is kadraений Nitrogen network in here दिए, यह बहुत जब हो जहाता है अब भी गोर्टां की सिख कंप्रीन होता है, तो catenation tendency weaker in nitrogen as single NN bond weaker than PP bond as high internet repulsion of non-bunding electron, ठीक है, तो nitrogen में unique property क्या है, इसमें 5 bond बनाने किया, ज़िए sigma bond को बनाने के साथ साथ, 5 bond बनाने किया, और इस bond को बोलते है, P5, P5 bond, तो कि इसमें P electron use होते है, और ये not only nitrogen, nitrogen के साथ बनाता है, बेटा, nitrogen, जो आपका NO के साथ भी बनाता है, nitrogen carbon के साथ भी बनाता है, तो ये nitrogen, nitrogen के साथ, oxygen के साथ, carbon के साथ, तो nitrogen has a unique ability to form P5, multiple bond with itself, and other element having small size like carbon or oxygen, इसके साथ भी P bond P bond बना सकता है, nitrogen has maximum covalency of four, इस point पर बात कर लिए जाए, काफी important point है, और सारा शायद discussion ही यही कतम हो जाए, अग्री class का, देखते हैं, let's see, हम से यह पूछा गया है, यह nitrogen का covalency, तो covalency, का मतलब है, bond, number of bond, और number of bonds of nitrogen पुछा गया है, तो maximum covalency of nitrogen वो है आपकी four, कैसे, जैसे you know, कि आपका maximum जो बन सकता है, वो NH4 positive बन सकता है, NH4 positive, CL negative, यह बन सकता, maximum, यह nitrogen के साथ देखो, hydrogen maximum 4 attach होगा, यह attach कैसे हो सकते हैं, इसको अगर मैं post-mattem करूं बटा, तो यह NH4 positive, CL negative आएगा, अब चलो, positive और negative है, तो यह bond, बैटा, ionic हो गया, तो हमने दे दिया, कि NH4 और CL के भी जो bonding है, वो आएगा, आप देखते हैं, NH4 positive है, NH4 positive का, आप rule लगाओ, hybridization निकाल रहा है, NH4 positive का, तो rule क्या था, valence electrode, प्लस monovalent atom, plus ketanic, minus ketanic charge, plus ketanic charge, by 2, तो देखो, valence electron, nitrogen है, nitrogen का valence electron 5 होता है, monovalent atom, साधे रहा है, hydrogen है, 4 आजाएगा, ketanic charge, plus 1 है, बैटा, 1 आजाएगा, लेकिन माइनिस करना है, 4 है, 5, 2 होता, 5, 4, 9, मैं से 1 चला गया, 8, मतलब 4 आजाएगा, 4 हो गया, तो इसका मतलब SP3 hybridization है, जब कभी भी NH4 positive है, इसका question आजाएगा, तो हम मैं कह दूँगा, SP3 hybridization, अब देखो, nitrogen को फैलेंस करो, nitrogen का atomic number है, 7 बैटा, ये atomic number हो जाएगा, 1S2, 2S2, 2P3, अब second cell start हो गया, no weekend, D-orbiter, बैटा, second cell start हो आएग, तो second में तो दो ही और्बिटर होगे न, एक 2S होगा, एक 2P होगा, अब nitrogen में valence cell उठाएं अपने, तो अपने पास 2S आगया, 2S में 2 लेक्टरों है, तो 2P में 3 लेक्टरों होगे अब hybridization क्या देदी है, हमने निकाल लिया पहले SP3, इसका मतलब ये इनकी mixing होगी, एक pure orbital जो fulfilled है, और तेन pure orbital जो half field हैं, इनकी बटावने pair कर ली, हजब पेरिंग नी, आवे इनको mix कर दिया, mixing कर ली, ये 11th का class का काम है, फिर भी मैं यहां बता जाता हूँ, mixing of orbital होगे लेक्टरों होगे, जिसमें से एक के पास दो एलेक्टरों है, तीन के पास एक के तीन होगे, लेकिन एक हज़ पुझ के पास टो एलेक्टरों है नहीं, हज़ पॉजिटिव खुझ के पास कहा है, होते हैं इसलिए यह क्या करेगा यह दोनों इलेक्ट्रोन जो होगा नाइड्रोजन वाले लेगा और एक कोडिनेट बोना देगा एट मीन्स एनएच फॉर में एन एज ठी और एक एनएच पोर पॉजिटिव यही बेटा आपका अमुनियम आइन होता है इसके साथ क्लॉराइड आइन अटेच हो जाता है तो आप बताओ देखो अमुनियम क्लॉराइड आइन में कौन कौन से बॉंड होगे सरके टाइनिक आइनिक आइनिक बॉंड हो गया बिल्कुल बेटा प्लस और माइनिस है तो कौन सा बॉंड हो गया आइनिक बॉंड कहां हुआ बिट्वीन इसको बोनेगे अमुनियम आइन एंड कलॉराइड आइन अब अमुनियम आइन के अंदर देखो सारे सिगमा है लेकिन थ्री सिगमा क्या है थ्री कोवलेंट इल्कुल बेटा वेरी गुड थ्री सिगमा कोवलेंट बॉंड है एक सिगमा कॉडिनेट बॉंड है क्या बात है बेटा नाइस अंसर और एक क्या है वन सिगमा तो है लेकिन वो कोवलेंट नहीं है यह वाला है इस वाले बॉंड को शेरिंग जो अनिकुल होती है उसको क्या बोलते हैं कोडिनेट इसलिए आपका अंसर अगर आ जाएगा तो कोवलेंट और कोडिनेट दोनों काउंट करोगे तो आप से पुछे जाएगा maximum covalency of nitrogen 4 maximum covalency of nitrogen with hydrogen क्या अंसर दोगे बटा 4 4 कौन कौन सी दोगे 3 लेख रहे हो आप सामने आपके सामने है जब कुछ 3 कोवलेंट one coordinate one coordinate clear बटा चलें आगे कोई doubt किस student को तो पुछ सकता है बटा 3 के 3 कोवलेंट सिग्मा उपने उपर NH4 CL वाला कराया था इस बर वो बता दो NH4 CL का बटा कहां से sir यह जो अपने साइड में 4 SP3 hybridization निकाल लो ओके ओके यह क्या है 11 का का में बटा है 11 में आपने नहीं पढ़ा हो तो एक बार और सुझ लो कि माल लो आपको NH4 positive बनाना है इसका पहले hybridization निकालोगे तो भी तो shape निकालोगे ना है के नहीं है yes sir hybridization निकालने के लिए V plus M minus C plus A यह भी दिखाए तो में निकालोगे निकालोगे निकालने के लिए V plus M minus C plus A यह भी दिखाए तो में वी का मतलब होता है बटा फाइफ ना ये सर्ट तो फाइफ लिख दिया मैंने फिर देखो M का मतलब है M is equal to number of side monovalent atom number of side monovalent atom पेटा सो monovalent atom मतलब हाइड्रोजन यह हाइलोजन काउंट करने आपको तो देखो हाइड्रोजन तो है नहीं लिए हाइड्रोजन तो है कितने हाइड्रोजन है देखो पेटा पॉर्डोजन पॉर्ड घवात पॉर्डोमे प्लस पॉर्डोर गर दिया इसके बादे को मैंने इंश सी लिखा ऐसी का मतलब कैटर निक जार्डар आप देखो बेटा इसको फोल किया तो नंबर क्या है आपके पास फाइफ प्लस फोर नाइन फोर होगा तो हाइबरडाइशन क्या आएगा SP3 SP3 हाइबरडाइशन आगए SP3 SP3 बनाने के लिए क्या कि आपने पहले नाइट्रोजन का नॉर्मल लेक्ट्रोनिक ओन्पिरेशन लिखा यहां जूरूती नहीं पढ़ती नंग से पढ़ा होता तो यहां पर वेलेंस चैल यह है टेको टू पी के पास वनवन ओन उलेक्ट्रोन हैबरडाइशन कुन सा निकाल चुक है वटा अप पहले यह निकाल चुक है ना कुन से वाला ईपरडाइशन है SP3 SP3 तो एक S-Orbitल मिक्स कर दो तो चार ने और्बिटल आगे लेकिन इलेक्टरोन तो वरन टू थरी फोर वन टू तू थ्री फोर फाइफ है तो तो इसमें आगे जड़ा अब क्या होगा थ्री हाइड्रोजन तो नॉर्मल वाले इसके साफ टारिनेट बोन बना लेंगे बना लेंगे एक हैच पोजिटिव है उसके पास इलेक्टरोन है नहीं तो वह अपने इलेक्टरोन दे के साथ बना लेगे तो इसका मतलब एनेच और का स्ट्रेक्चर बनाएंगे तो हाइबरडाइशन SP3 यह बटा अगर SP3 आइबरडाइशन है तो जेमेट्री क्या होगी अगर चार के चार बूर्ण हो तो जेमेट्री टेट्राइडल होगी बटा तो तीन तो हैच के साथ बन बन जाएंगे नॉर्माल और एक कोडिनेट बन बन जाएगा अगर सील है तो पोजिटिव और नेगेटिव और आ कोडिनेट बन आ जाएंगे और वर्ण सिर्वा ये वाला कोंसे वाला बन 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 जाएगे क्लियर बेटा कोई डाउट नो सर्थ चलें आगे यस सर्थ तेखो बेटा इसका मतला एनेच नाइट्रोजन की कोविलनसी कितनी होई आप एक बार इसको बना लो मैक्सिमम कोविलनसी नाइट्रोजन की फोर और आप अगर देखना चाहो एक बार देख लो एक उंजस्ट में इसको होल्ड कर रहता हूँ इस पूरे चीन एक उंजस्टेवेट हुआ हुआ है हुआ है हुआ है है प्रुआ है तुन्हें है इस आए इस आप है कि नियों के साथ है इस आप नाइट्रोजन हाइट्रोजन के साथ मैक्सिमम 4 बोन बना सकता है ठीक है इसमें 3 कोविलेंट है और इसके एक्जमपल आपके पास हैं देखो ग्जाम्पल नाइट्रोजन एनस्थ्री बना सकता है और नाइट्रोजन एनस्थ्री बना सकता है और नाइट्रोजन नाइट्रोजन के साथ क्या बना सकता है यह अमोनिय है इस एक्जाम्पल के आप बोलते हैं आप अमोनिय थ्री बोन भी बना सकता है लेकिन फॉर भी बना स अब यहां से कोशनिंग स्टार्ट होता है नाइट्रोजन के नीचे ले वाला मेंबर जश्ट नीचे क्या है नाइट्रोजन की बोलो बता हूँ पहले में फॉस्पोरस अब फॉस्पोरस से कंपरिजन करते हैं बटा NCl5 लास्ट यर आपके एक्जाम में एवन कॉंपिटिशन के एक्जाम में ही कॉस्चन आया था PCL5 इस एक्जिस्ट बत नोट NCl5 सुलिशन देते हैं सका सर एपसेंस अफ दी और्बाटर नाइट्रोजन देते हैं एपसेंस अफ यूर्बाटर नाइट्रोजन चैन नोट एक्जीड इस ओवलेंसी का मतरुब क्या है बेटा यहां पर बांडी तैन फो जो एपसेंस है डी और्बिटल का एपसेंस है नाइट्रोजन में इसलिए नाइट्रोजन जोगा पांज मूट बनाए नी सकता केकि फोर्स जोगा मूट बनाए नी सकता तो एपसेंस ओव दी और्बिटल नाइट्रोजन चैन नोट एक्सीजी दें फोग देखो एक्स्प्लेन करते हैं इस चीज़गो सम्झाते हैं अपोज बटा फास्पोरस है फास्पोरस का अटोमिक नंबर है 15 लेकिन इलेक्रोनिक कॉन्फिर्शन लिखो गए तो 1s2 2s2 2p6 3s2 3p3 लेकिन 3s टार्ट हो गया तो उन्हां 3D भी तो होगा क्योंकि थर्ड वाले के अंदर तो 3 शेल होते हैं तो इसके पास क्या हो गया परजैंस ओफ वेकें दी और्विटलिंग फास्पोरस हो जो कि नाइट्रोजन में निती गड़ा अब क्या ये वेलेंस सेल वेलेंस सेल का एलेक्रोनिक कॉन्फिर्शन लिखें 3s में देखो 2 एलेक्रोन 3p में यू कन सी 3 एलेक्रोन और 3D वेकेंट है आपके पास इसी को बोलते हैं वेकेंट्स ओफ टी ओज़ेंग अब क्या होगा इसी का इसी कलॉरी नागें इसल्फ़ार बनेगे कि ख्लोरीन आगया इन पर्जेंस ऑफ ऐलेक्रो नेगिट्र नेटिव ख्लोरीन पोस्फोरुस के पास पांज पोहुंचेंगे उसके पोहुंचते ही कि वह पॉस्फोरुस एक्साटिट हो जाएगगे यह आजेगा, स्टार लगा जे मैंने, स्टार का मतलब यह बिटा है आपका एकसाइटिद फॉस्पोरस, जैसे एकसाइटिद फॉस्पोरस होगा, यह 3S का एलेक्ट्रोन जम करके आगे चला जाएगा, यहाँ पर 3S, 3P, 1, 1, 2, 3, जैसे फॉस्पोरस एकसाइटिद हो जाएगा बटा, इसका मतलब यह हाई एलेक्ट्रोन जम की प्रजेंस में हो सकता है, अगर लो एलेक्ट्रोन जम होगा तो यह प्रजेंस में एकसाइटिद नहीं होगा, चलो, यह भी हो गया, अब आप हाईबरडाइशन निकाल लो, तो हाईबरडाइशन वेलेक्ट्रोन प्रस मोनो वेलेक्ट्रोन एक्ट्रोन माइनस केटैनिक चार्ज प्रस एनाइनिक चार्ज बाई टू होता है, और हमारे पास फार्मूला एबटाप PCL5, फास्पोरस हाईबरडाइशन हो गया, यह मन ही मन में सोच लिया, तो एक S, अब सिलेक्ट कर लिया, हाईबरडाइशन, SP3D आए, एक S, 3P, और एक D, इनको लेके हमने, अलग से सिलेक्ट कर लिया, तो यह हमारे पास आगया, 1, 2, 3, 4, 5, तो इसमें से हर किसी का नावा SP3D हो गया, तो हाईबरडाइशन क्या हो गया, SP3D, और हर किसी के पास इलेक्टरोन वन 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 आ गया, तो हर किसी के साथ क्या क्या है, क्लोरीन ने अपना एक वन एंपेड़ एलेक्टरोन दे लिया, इसका मतलब हाईबरडाइशन बेटा आ गया, PCL5, PCL5 का हाईबरडाइशन आ गया, SP3D, जिमेट्री होगी, इस जिमेट्री को बोलते हैं, ट्राइगोनल, वाई प्रामेडल, वाई प्रामेडल, अधरब T, B, P, बेटा, इसका स्ट्रेक्चर बनाओगे आप, ट्राइगोनल, बाई प्रेम्डल का अगर स्ट्रेक्चर बनाओगे आप, तो स्ट्रेक्चर कैसा आएगा, देख सकते हो आप? जिसा, थ्री बॉन्ड, एक पैन्म, और टू एक यर बॉन्ड, इसका स्ट्रेक्चर बनाओगे बटा तो ऐसे ही बनाओगे ना, फाइव बॉन्ड बनाने आपको, फास पोरस के साथ, थ्री तो, एक्टिर्ल पोजिशन पर, भी सी यल, सी यल, सी यल, सी यल, यह एक्टिर्ल बोजिशन और, एक अभोधा प्ले, और एक लोजा प्लेन यही रीजन होता है जिसे हीट करते हो यह बोंड जो होते हैं लोंग होते हैं लोंग एक्सियल बोंड इसलिए वीक होते हैं इसलिए आप जैसे ही हीट करते हो बटा आप कभी भी देखना PCL5 को हीट करोगे आप किसके अंंदर बंड हो जाता है PCL3 PCL 3 इसका मतलब सारे मून अइये से नहीं अगर सारे मून अई किसे से होते हैं तो सारे तूटे बटा लेकिन अबूड वाले इसका मतलब PCL3 जो है अगर मैं PCL5 को इट करता हूँ तो किसके करवट होगा हूँ PCL3 और PCL2 क्लियर बटा ये PCL5 होगा बट ये जो PCL5 जैसा आप देख रहे हो ये PCL5 जो है अब मैं नोलेज क्लाउड को देख रहे हूँ अबाउट पेंटा फास्पोरस क्लोराइड जो जो PCL5 होता है कोवलेंड ACS PCL5 ये ये ही होता है जो आपने भी किया टीबीपी ट्राइगोनल बाइप्रेमडल और हाइबरडाइशन होता है इसका SP3D लगा लेकिन इसकी बजाए आप कोवलेंड की बजाए आइनिक solid PCL5 देखो आइनिक बट solid PCL5 तो एक्चुल में वह ऐसा नहीं होगा बिटा वह ऐसा होगा PCL4 पॉजिटिव क्या आइनिक हो और PCL6 नेगिव मतलब यहां हाइबरडाइशन निकालो के दो बटाए SP3 आएगा पहले वाले पार्ट में इधर हाइबरडाइशन नकालो के तो आएगा SP3D2 यह वाली जो जेमेटरी निकालो के दो बटाएगा टेटराइडर यह वाली जेमेटरी निकालो के SP3D2 का मतलब होगा उक्ताइडर आइनिक सॉलिड PCL5 और कोवलेंट गेसियस PCL5 तो दोनों में फरक है बटाएगा अगर मैं एक्जाम में कोश्चन पूछनों देखो आप से अब देखो बटा प्रॉलम अगर मैं पूछूं मैक्सिमम कोवलेंसी कितना आंसर दोगे बटा की 6 बटा 6 यह देख रहे हैं आप 6 आंसर आजाएगा 6 अगर मैं आप से यह पूछूं कोश्चन में हाइबरडाइजेशन और फास्पोरस एंपीसील पाइप क्या अंसर होगा बटा आपका SP3D तो सारी पूसिबल है बटा अगर गेसियस होगा तो SP3D आइनिक होगा तो SP3 प्लस SP3 डिपेंड करेगा की TCL5 कौन सा ले रहे हो अगर आप TCL5 कौन सा ले रहे हो इस चीज़ पे आपका आंसर जोगा डिपेंड करेगा अगर आपके पास गेसियस है ओवलेंड गेसियस तो तो आंसर दो के बटा SP3D और अगर आपके पास है आइनिक सॉलिड तो आंसर SP3 भी हो सकता है SP3D2 भी हो सकता है तो डिपेंड करेगा क्या आपका कॉश्चिन क्या है ऐसे ही कलोरीन की बजाए अगर ब्रोमीन ले ले लूँ तो क्या अंसर होगा देखो बटा जैसे मैं ले लूँ PBR5 तो अगर आप गेसियस लोगे तो PBR5 गेसियस लाइक बिलकुल ऐसा होगा जैसे आपने किया हाइबरडाइशन SP3D और जिमेटरी है क्या बोलते हैं जैसे मैट्री को TBP ट्राइगोनल बाइप्रेमिन मदलब पास्पोर उसके साथ प्री ग्रोमीन टाइज हो नहींगे उपर और नीट हो गेसियस लेकिन अगर आपने सोलिड ले लिया तोलिड PBR5 का स्ट्रक्चर अलगाता है PBR4 पोजिटिव प्लस BR नेगेटिव हो यह सोलिड हो आइनिक यहां पर हाइबर्डाइशन सिर्फ एस्पित्र रहेगा BR ऐसे रहेगा यहां पर नॉट पर नॉट पर नॉट पर नॉट देन फाइज लार्ज बी आर 10 सेट एराउंड फास्ट वर्स यहां पर नॉट बी आ रहे हैं तो क्लोरीन तो सिक्स सेट हो जाते हैं लेकिन ब्रोमीन बिटा ब्रोमीन जो है फाइज ज़्यादा सेट नहीं हो पाएगा तो आपका अंसर क्या आएगा यहां पर देखो नॉट ब्रोमीन क्या आंसर दोगे बिटा पहली पिछली क्लास पिछले पॉइंट में आपने देखा मैक्सिमंग कोवलेंसी और फास्पोरस विल्ड फ्लोरीन कितनी आई थी फ्लोरीन के साथ कितने मैक्सिमंग बॉन बनाए थे बटा उसने शिक्स लेकिन ब्रोमीन के साथ कितने बॉन बना रहा है देखो आप तो यह जो कॉश्चन जो कर रहे हैं अभी अभी अगर अगर हम इंस्यार्ट के बेस पर बैठे हैं तो यह कॉंपिटिशन में मिलेंगे लेकिन इंस्यार्ट कभी इन कॉश्चन का अंसर नहीं देगिया तो मैक्सिमंग Covalency of Phosphorus with Bromine कितने आए, बड़ा? यहां देखो कि इतने बोल बने Phosphorus के Bromine के साथ? बोलो, बड़ा, अंसर दो, बड़ा. Phosphorus Bromine के साथ कितने Bromine टाइच हो रहे हैं Phosphorus के साथ? वाइव. यहां मैं टिक कर रहा हूं 5. यहां कितने अटायच हो रहे हैं? 4 4, तो maximum कितने में बटा maximum covalency of phosphorus with bromine क्या answer दोगे, 4 या 5 5 5, यही answer अगर chlorine के साथ आता तो कितना देते बटा 6 देते बटा 6, यही question अगर chlorine के साथ आता maximum covalency of phosphorus with chlorine, तो यह answer बदल देता बटा, इसी type से अगर यही question हम से यह दे दे कि maximum covalency of phosphorus with hydrogen आजे दे, तो बटा answer दे न, 4 answer क्या दोगे, 4 repeat करो बटा, अगर मैं पूछू maximum covalency of phosphorus with hydrogen के answer आएगा maximum covalency of phosphorus with hydrogen exam में आजाए, क्या answer दोगे बटा, 4 maximum covalency of phosphorus with bromine, तो क्या answer आएगा, 5 maximum covalency of phosphorus with chlorine, तो क्या answer आएगा, 6 इसका मतलब बटा, कि ये चीहां आपको याद रख रही है, जो आपके exam में आएगी, तो यहां proportion क्यों सकता है फिर node sir, hydrogen के साथ 4 का दे रहा है 4 क्यों दे रहा है, देखो, यह मैं यह अभी लिखूँगा में, की N, PL5 इस एगिस्ट, नहीं, PCL5, और यह question लिखा था, मैं PCL5 इस एगिस्ट, बट नॉट, NCL5, इसका answer क्या दिया, due to absence of d-orbital in nitrogen, absence of d-orbital in nitrogen, ठीक है, एक दूसरा देखो, दूसरा क्या लिखोगे, दूसरा यह pH 4 positive is exist, but pH 5 is not exist, even in presence of vacant d-orbital in phosphorus, pH 4 positive तो बन सकता है, लेकिन pH 5 नहीं सकता है, मतलब phosphorus, अभी मैंने बोला ही आपको किछले question में करके ही आए हैं, कि phosphorus जो है, hydrogen के साथ maximum covalency 4 शो कर सकता है, 5 नहीं शो कर सकता है, तो phosphorus जो है, 5 hydrogen के साथ bond नहीं बना सकता है, is not exist, even in presence of vacant d-orbital, ऐसा क्यों होता है, due to not excitation of electron in presence of in presence of less electron negative hydrogen atom, पर phosphorus के साथ क्या है यहां पर, phosphorus के साथ क्या है, hydrogen, और hydrogen की electron negativity कम है, तो यह भी एक factor काम करता है, कि अगर hydrogen किसी central atom के साथ, less electron negative atom होता है तो पिटा तब हुआ है, जो jump नहीं कर सकता, फिकोज, phosphorus तो है यहां पर, phosphorus के पास हमारे पास 15 electron भी हैं, तो आप लिखोगे 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p3, 3d0, अब 3s में 2 electron भी हैं, 3p में 3 electron भी हैं, और vacant d-orbital भी हैं, यह अपने पास vacant, क्या है यहां पर, vacant d-orbital, लेकिन यह electron excite होगे नहीं जाएं, नोट excitation, क्यों नहीं हुआ excitation, क्यों नहीं हुआ excitation, नहीं हुआ बेटा, क्या reason हुआ, नोट excitation, in presence of, in presence of less electronegative atom, like hydrogen, हाँ, प्लोरीन होता तो यह आगे चला जाता है, यह ब्रोमीन होता तो आगे चला जाता है, प्लोरीन होता तो आगे चला जाता है, इस टाइप से हम देख सकते हैं, कि आपका क्लोरीन या फ्लोरीन के साथ तो maximum covalency of phosphorus 6 तक चला जाता है, लेकिन hydrogen के साथ 4 तक रहता है, और अगर ionic solid में देखें तो 5 तक करना है, clear बटा, यहाँ तक clear, यह बड़ा important aspect है तो अभी मेरे डिस्क्स किया आप से, clear, बहुत सारे बच्चे वे बटा, आपने बहुत कम response करते हैं, मैं हमेशा बोलता हूँ, I always told you, there are very some person who interact to me, but it is your moral duty to interact with me, for all of you, क्योंकि पढ़ना चाहते हैं, तो पढ़ने के लिए मुझे एक दो बच्चा ही जो है, response करता नजर आता है, आप सब को बोलना चाहिए ना, सभी तो पढ़ना चाहते हो ना, मैं पढ़ना चाहते हूँ आप पढ़ना चाहते हैं, क्योंकि पढ़ना चाहता है, अजर रिफरेंसिस हो आपके, मेरे फोट के बीच, जब आपका फोट और मेरा फोट सेम है, तो कोई मतलब कोई मतलब आप क्यो शरम करते हैं, शरम आनी नहीं कियो आपको पूशने में, शर्म पूछने में, नोलेज सीखने में क्या शर्म होती है, शर्म तो कोई गंदा काम करते हैं, उसमें होती है, लेकिन आपके ज्यादातर बच्चे जो मैं देखता हूं इस कलास के, ज्यादातर बच्चे बहुत कम इंट्रेक्ट करते हैं, वेटा, एस कंपेर टू इलेवन, इसी क्या, और पिछली बार में तो एक तो बच्चे से पूछ लिया, तो भागी लिया, भग लिया हो, पिछली बार में, आप तो बोलते हैं, मुझे पता है, आप तो हर बार रियक्ट करते हो, लेकिन जो दूसरे बच्चे हैं कुछ, मेरी ड्यूटी सिरफ आपको पढ़ा होता है, सिलेक्ट आप लोगोंने भी होना है, जरूर बोला करो, क्यों गबराते हो, क्या, क्या, रीजन क्या है, भई, दिक्कत वहां होती है, जहां को, या तो हम में दिक्कत हो, या सामने वाले इन दिक्कत हो, हम किसे बात क्यों नहीं करते हैं, या तो भई, अपने आप म मैं देखता हूं कि 45 स्टुडेंट की 30 की क्लास होती है और पूछ रहा होता है एक दो बत्चा वेटा एक दो को डॉक्टर सोड़ी बनना है वेटा सब को बनना है वेटा सब पूछा करो मेरा तो फर्ज है बात बात पे आपको बता रहा बाकि आपकी मरती है पैसे देख करके भी नी सीकोगे तो इसो कि क्या प्रोड़ी पढ़ाने वाले क्या दिक्कत है मैं तो फिर भी बोल बोल की कहता हूं नितो जाता टीक्षर तो यह कहते हैं को पूछे ही ना अपने आप तो ना इतरो गंठीन फेमिली में देख hom फिर पहले आओ आओब कि प्रोफटी रेखते हैं आपको आप ने चैमिकल प्रोफटी एंद हें ट्रेंड इन कैमिकल रेक्टी से सबस् प्लस पाइब इसके कंपाउंड माइनस त्री से प्लस फाइब तक मिलेंगे मार्कित जाधा डिस्क्स करने की जोड़त नहीं है आपको यह पॉइंट जिहां रखना है कि वही नाइट्रोजन फैमिली के जो भी मिंबर होते हैं कि ऑक्सिदेशन स्टेप माइनस त्री से प्लस रिएक्टिविटिई त्वार्ड हाइड्रोजन के साथ जितने भी कंपाॉंड बनेगा तो ование कि साथ कंपाॉंड बनेगा हाइड्रोजन हेज्ब स्टोजिटव नाइट्रोजन जो जो है ठी इनेगटिव ऑज हैं जो भी फैमिली का मैंपर है criticizing key living चभी सीचा compound बनेगा hydrogen के साथ, तो यह बनेगा है, तो यह hydrogen बनेगा है, चाहे आप देखो, NH3, pH3, और बेटा, यह 15th ग्रूप के जितने भी element है, यहाँ पर बहुत सारे problem शोट आउट कर सकते हैं, उसके लिए में इसके bond लेखना पड़ेगा, N और H का, यह जो भी central element है, N और H का बड़ा close bond है, pH का सोड़ा सा बड़ा bond हो जाएगा, arsenic और H का और बड़ा bond हो जाएगा, S भी है बड़ा size होता जाएगा, तो बनेगा bond तो बड़ा होता जाएगा, भी आई, तो इस चीज़ से आप क्या देखने को मिलता है, जैसे जैसे, उपर से नीचे चलता जाओगा बड़ा, तो bond weak होता जाएगा, bond strength जो है, तो bond strength, आप नीचे से उपर जाओ, यह उपर से नीचे, यह नीचे से उपर कहीं चले जाओगा, अगर मैं उपर से नीचे आओगा, support, आप, मैंने सामने लिख दिया, इसा आप में आता हूँ, इसका मतलब bond strength, decrease होते हैं, ऊपर से नीचे आओगे, bond strength, decrease होते हैं, पर जल्दी चूटेगा, जल्दी चूटेगा, तो मैं कह सकता हूँ, thermal stability, heat देने से जल्दी चूट जाएगा, thermal stability, बहुत important है, बटाई कुछ हो, I tried बाला, thermal stability भी decrease होगी, यह bond, dissociation, energy, वो भी decrease होगी बटा, तो मैं कह सकता हूँ, bond energy, बहुत नीचे वाले का bond तोड़ना ज्यादा एज़ी है, bond energy decrease होगी, bond energy decrease होगी, तो आपके पास, जो है, यहाँ पर क्या कर सकते हो, bond energy तक तो decrease होगी, thermal stability decrease होगी, bond energy decrease होगी, अब अपने पास क्या होता है, कि यहाँ पर देखो आप, कि नाइट्रोजिम छोटे खाए, कोस्परस उससे बड़ा है, आरसेनिक उससे और बड़ा है, एंटीम नीव बटा उससे और बड़ा है, और विसमें तो और बड़ा है, अगर यह बड़ा है, तो हर जगह पे देखोगे, तो electron pair होगा, सब के पास same number of electron pair है, सब के पास एक electron pair है, इसका electron pair छोटा साहिज है, तो एक साथ रहेंगे, यह दूर होने लग जाएंगे, यह और दूर होने लग जाएंगे यह और दूर होने लग जाएंगे यह और दूर होने लग जाएंगे तो जब आप उपर से नीशे जाओगे तो इलेक्ट्रोन पेर बेटा दोनों इलेक्ट्रोनों को एक साथ देने की कैपसिटी इलेक्ट्रोन पेर दोनर कैपैसिटी, इलेक्ट्रोन पेर को डोनेट करने की कैपैसिटी डिक्रीज हो रही है, यह भी डिक्रीज हो गया, तो बॉन्ड स्ट्रेंथ डिक्रीज हो गया, हाइड्राइड के अंदर थर्मल स्टेबिलिटी डिक्रीज हो गया, और थर्मल स्टेबिलिटी मतलब बॉन्ड एन और सकतर अरलiler काम और तो इसका निए पार्वराइब आक्सक्रा इसंक्राइब दिए हो रहा है गौस न में धिंड है उपर के साथ दिए निए though ओपर की स्ट्रेंड भीस हिए निए पर काईब बीक्री तॉ यह जैसे जैसे हो के तो जिसे आप फार्स आर्सनिं का मॉरी यह सैंट्रल एक्ट्र पीर्शनर में रि northwest ver औो इसका मतलब हमार हे पाष्ज वह पर तो सुझ्हों टीक्रेश यह जई-डन्द हमार पास bond angle decrease बोन एंगल भी decrease इस टाइप से आप बहुत सारे करेक्टर अच्छा देखो ऐच बोन बड़ा होता जा रहा तो जल्दी तूर जाएगा जल्दी तूर जाएगा दूसरे को मिल जाएगा तो इसलिए reducing character increase हो दूसरे को एच देने की power जो होती है reducing character होती है reducing character जोगा वो increase होगा तो बाकी सारी चीज़े इंग्रीज thermal stability decrease bond energy decrease electron pair donor capacity increase basic character increase bond angle decrease सब डिक्रीज हो रही है दो ही चीज़े इंग्रीज हो रही है वो है आपका acid character acid character देखो increase हो रहा है और reducing character down the group जाएं तो जो चीज़ें है आपकी there are two things which will be that's are the acid character and reducing character दो चीज़ें increase होती है एक बटा इसके अंदर आता है boiling point and melting point boiling point and melting point really different होता है बटा hydride में देखोगे एक आपके पास होता है boiling point और एक होता है melting point really cool ही अलागा बटा तो अच्छे से याद करना है इसको अच्छे से याद करना है तो कैसे होगा कि वाई ऐसे हम अगर देखते हैं तो NS3 nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony, basement, generally जाओगे तो उपर से नीचे wonderful forces increase होते हैं तो boiling point increase होना चीए बट NS3 boiling point है if you are considering boiling point then it comes between the middle दो उपर होंगे दो नीचे होंगे देखो बहुत अच्छा वाला point है बटा बहुत अच्छे वाला point है बहुत एक्जाम में पुछा जाता है इसका मतलब ammonia का boiling point दो से नीचे दो से उपर तो ammonia का boiling point देखो सबसे कम PS3 फिर arsenic hydride उससे ज्यादा जैसे देखोगे NS3 फिर SBS3 फिर BIS3 तो boiling point अब यह आपके mind की power है बटा आपके mind आपके दिमाग की ताकत है कि आप कितना याद रख सकते हैं अगर हम hydride कर रहे हैं तो hydride में boiling point चेक कर रहे हैं तो boiling point ammonia का दो उपर दो नीचे और उपर किसे नीचे की साइट जो है increase order increasing order तो सबसे कम boiling point किसका होगा बटा बताओ nitrogen के hydride में PS3 PS3 का होगा यह जब तक कि ध्यान दोगे तब तक तो answer आने ही नीचे तो सबसे कम PS3 फिर BIS3 बट अगर if you want to check the melting point then there is another unexpected value यहां पर क्या होगा आपका NH3, PS3, nitrogen, fast force, arsenic, antimony, orbis, यहां बटा ammonia down चला जाएगा नीचे चला जाएगा और ऐसे आ जाएगा melting point, melting point में ammonia का melting point लेहोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोग वोईलिंग पॉइंट की बात नहीं कर रहें, मैल्टिंग पॉइंट, उससे देखो, आर्सेनिक का 150, तिर एंटीमनी का 185, पिसमित का गिवन नहीं है, लेकिन NH3 का 195, तो मैल्टिंग पॉइंट, बोईलिंग पॉइंट तो मिडल में आया है, बटा हाइड्राइट इसके ऐसे questions को बटा, exam में करना है, ज्यान देना है, hydride की बात कर रहे हैं, nitrogen की compound की बात कर रहे हैं, वी आर टॉकिझ अबाट गाओ, दा hydride of nitrogen, इसके लिएर बटा? किलियर क्या है याद करना है जो इन्फोर्मिशन दे रहा हूं आपको अगर मिस कर गए तो कॉस्चन मिस याद कर गए तो कॉस्चन याद हो जाए और एक बात और बता दो बटा कई बच्चे सोचने याद ही करना है तो बटा लास्ट में याद कर लेंगे last में कभी याद नहीं होता है जब तक आप 4-5 बार याद नहीं करोगे तब तक ये चीज़ याद नहीं होगी तो hydrogen के साथ ये hydrogen compound बनेंगे वैटा ऐसे ही कि oxygen के साथ oxygen के साथ oxygen बनेंगे तो oxygen की बात करते हैं देखो आपे और halide की बात करते है oxygen या hydrogen के साथ जो compound बनते हैं let's see अगर हम oxygen के साथ देखेंगे तो group 15 element जो है यहां तो E2O3 बनाएंगे E2O5 बनाएंगे और जब भी oxide है तो higher oxidation state is more acidic than a lower oxidation state जैसे मैं बोल दो P2O3 और P2O5 आप देखोगे फासपोरस में यहां प्लस 3 oxidation state प्लस 5 oxidation state तो प्लस 5 वाला है बिटा वो acidic more acidic है और जो प्लस 3 वाला है वो ले असी तो oxidation state जो है प्लस जो चार जा रहा है उससे देख सकते हो जिस पर प्लस 4 जदा आगा उसको जदा acidic होगा ज्यादा तर प्लस 3 और प्लस 5 वाले बनाते हैं अगर हम E2O3 की बात करें जनरी मतल़ त्राइड वाले बाते तो हमारे पात purely acidic जो होगा वो N2O3 और P2O3 यह purely acidic लेकिन आर्सेनिक के जो होगा एंपोटेरिक होगा और विसमत का जो हो बेसिक होगा याद करने वाले चीज़ है यह आपका याद करने वाला चीज़ है भई आउक्साइड के साथ पहले hydrogen के साथ देखा आपने compound फिर oxygen के साथ oxygen के साथ plus three में भी बनाएगा और आपका plus five बनाएगा लेकिन plus five वाले ज्यादा acid होगे as compared to plus three में फिर देखो hydrogen के साथ Elogen के साथ भी तो same train है बिखा Elogen के साथ भी तो same देगा Plus 3 के साथ भी बनाएगा Plus 5 भी साथ भी बनाएगा जैसे आपने लेखा Plus 3 के साथ भी बनाया Fast-Polus के साथ PCL3 और फिर चाब बनाया PCL5 बनाया तो इसमें कुछ चीजें हैं आप जैसे मेरे पास देस्ट 3 NCL3 NBR3 NIT ये सारे बेटा नाइट्रोजन के वाले हैं ट्राइ हिलाइड हैं जो अनस्टेबल है तरफ जो है NF3 stable है बाकी सारे stable होते हैं बट सारे stable होते हैं सारे आइनिक होते हैं except BRF3 ये ट्राइ हिलाइड है ये कोवलेंट है BRF3 कोवलेंट है बाकी सारे इसका मतलब आइनिक है उसका रिजन वही पेंटा हिलाइड और ये सारी चीज़ें बट यहां पर मैं थोड़ी सी कमेश्ट्री और होता है तो इसका मतलब बैटा है ये है कि FASFORUS के साथ हिलाइड ये बनाएंगे तो PCL3 बने या PCL5 और इसे में हमने पढ़ा PCL5 क्यों है Trigonal Bipramidal है और अगर इसको heat कर दें तो ये बन जाता है Trigonal Planar ये होता है Trigonal बाइ प्रिम्डल शे तीक है अब एक्च्छल होता क्या है कि PCL5 दो PCL बने से और ये जो होते हैं लोंग होते हैं और जैसे heat करते हैं ये वारे बन्ड जो होते हैं Axial जो होते है Axial उपर और नीचे होते है Axial बन्ड होते है Axial बन्ड जो होते हैं Long बन्ड होते हैं और Weak बन्ड होते हैं वीक बॉंड होते हैं जैसे हीट करते हैं तो हमें PCL 3 तो हमें PCL 5 एंड, PCL 3 दो कंपाॉंड होते हैं अब बेटा इसमें पहला कोस्चन ही आता है कोस्चन करने से पहले में हैंड दे रहा हूं आपको इन SP 3D हाइबर्डेशन अगर आपको पास यह हाइबर्डेशन इन SP 3D हाइबर्डेशन लार्ज अटम और लोन पेर अग्यों पोजिशन पर अग्यों पर मुल्टीपल मुल्टिट अटम अर उक्यों पाइबर्डेशन अग्यों पोजिशन अग्यों पोजिशन प्रेफेंस बीच इसमें भी रिपल्शन ओडर जो ओडर होता है जने लोन पेर है लोन पेर Griff duck जो है वो मुल्ट अटम करते हैं रिपल्शन लार्ज अटम से ज़ख़ः रिपल्शन करते हैं जो आपके मुल्टिपल बोंडिटेटें मल्टीपर बंडी इसे लोन पयर है ऐसे लार्ज आटम है जिसे वालो कलोरीन गोरी और इससे भी ज्यादा जो हैं जिसे डबल बंडिट अक्सिजन और ट्रिपल बंडिद नाईट्रोगन यह करेंगे ली और ज्याधा रिपल्सन करेंगे इधर से इधर हम करते हैं यह हमारा में करेंगे ओर्डर ओफ रिपल्सन रिपल्सन को काम करने के लिए उपर लिखती है गटा कि इन SP3D हाइबरड़ाइशन मालव आपना SP3D हाइबरड़ाइशन लार्ज अटम हो चेक कर लो या लोन पेर हो या मल्टीपल बॉंडिड अटम हो और ओकीपाई एट एक्विटोरिल पोजिशन प्रिफेंस लिए होती हैं इससे क्या होता क्या है इससे बेटा रिपल्सन कम हो जाता है आपके जमाई में आ रहा होगा ऐसा क्यों रुखते हैं या आपकी कोशन आ रहा होगा जमाई में ऐसा क्यों कह रहे हैं सब इससे क्या होगा कि रिपल्सन जो है वो कम हो जाता है रिपल्सन कम हो जाता है तो स्टेबलिडी जदा हो जा मैंने आपको इजामपल दे दिया आई थ्री नेगेटिव इसका हाइबरडाइश है और शेप निकान तो आप एकांग पर आई थ्री नेगेटिव को ऐसे करके लिए आई आई टू नेगेटिव को लिख सकते हैं ने बट ऐसे कोई प्रोलम तो नहीं है I3 Negative को क्या लिखती है अभेने I2 Negative इससे क्या हो गया कि एक Central Item हो गया और ये वाले दो जो होंगे Side Item में इसे फायदा में ही है examiner में तो हमें I3 Negative हो साथ आ I3 Negative को कैसे हमने I2 Negative मेरा पैसेंस देखा गरुटा कितना आराम से हम कितना patience रखे हम और किया ब्रेक कर रहो है आए थरी को आई आई टू नेगटिव इसके क्या है कि है कि हाईवरदैशन निकालने वाला फार्मुला लग जाएगा हाईवरदैशन निकालने वाला फार्मुला क्या बताया था मैंने मेघिव इपोजितीगर माइनित खरना है और पोजितीटिव और क crosses x2 अब देखो है हाई बड़ाइस है कि कि छेक्टातों के जितना होता है है बुटे ध्यसाल की सेवन अब मेरे पास I3 नेगेटिव में दो ही तो साइट एटम रहेगी हैलोजन, हाइडोजन या हैलोजन तो और तू आगे पॉजिटिव चार्ज तो है नहीं लेकिन नेगेटिव चार्ज है तो नेगेटिव चार्ज प्लस करना है 5 आगे बिटा 5 का मंदला hybridization कितना हो जाएगा 5 orbital वाला SP3D लेकिन SP3D में आप साफ clear cut देख रहे हो ऊपर वाले example में एक तो central atom iodine होगा उसके साथ 2 iodine तो अटेच होंगे इसका मतलब 2 sigma bond इसका मतलब total sum 5 आना चीए तो 3 loan pair आगे clear बेटा यहां तक किसी को doubt कोई पूर्श सकता है बेटा बहुत important बात है जो अभी लिखी है मैंने कि I, I2 negative, I3 negative पूछा था एक्जामिन अबने तो मैंने उसको I, I2 negative में break कर लिए उससे मेरे पास एक central atom हो गया बाकी दो side atom हो गये उससे में ने hybridization निकाल लिए बाटा hybridization आगया 5 SP 3D वाला लेकिन central atom के साथ I, I2 तो दो यह attach करने थे तो 2 तो sigma bond हो गये इसका मतलब total sum to 5 का करना है मुझे, तो 3 bond जगह नहीं बना रहे हैं तो 3 lone pair होगी clear बटा अब अब अजर यहां तक clear हो गया तो इसका मतलब यह भी clear हो गया अब lone pair जो है, sigma bond के comparison में lone pair जो है, create करते है more repulsion create hybridization SP3D आगा है तो जो create more repulsion कर रहा है वो कहां जाएगा so, क्या बता है मैंने occupy add equatorial position, very good बटा, occupy add equatorial position पे जाएगा occupy add equatorial position पे जाएगा यह कोई बहुत बड़ी बात ही नहीं है बटा, अगर 11th clear होती न तो इतना मत्था मारने की जोड़ती नहीं होता equatorial position यह तो साफ-साफ clear समझाया था तो इसका मतलब एक iodine के साथ आपके SP3D में five bond बने सकते हैं लेकिन इसमें से हमारे पास three lone pair है और lone pair कौन सी position पे जाएंगे बटा equatorial पे lone pair यहां आगे iodine के पास three lone pair इसका मतलब बाकी जिगह पे आई आई आगे यह axial position है और यह equatorial position है इसका मतलब structure क्या होगी बटा ध्यान तो इस पर अब यह आपकी competition question है बहुत frequently asking question है बटा इसका मतलब ID के साथ axial position पे एक IE आगे जूसरा यह भी axial position पे आगे यह यह और three lone pair central item पे बनगी three lone pair, central item पे तो shape hybridization क्या है बटा SP3D SP3D लेकिन जो इसमें आप देख रहे है उस shape क्या आ रही है linear shape linear है बटा अब shape linear आया जा आप देखो lone pair की बात आई तो यह भी तो iodine है मैटा जो उपर नीचे है iodine है इनका valence electron seven होता है तो एक electron तो यहां गया है इसका मतलब बाकी electron तो इसके पास है मेरा इसी कोश्चिन में आता यह कोश्चिन होता देखो वेटा नौट total loan pair in i3 negative क्या answer देते वेटा total loan pair अगर मेरे पास total loan pair पूछ रहे तो यह भी तो है count हो जाएंगी तो यह बोलो बेटा बोलो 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 अगर मेरा कुश्चिन यह हो जाता total loan pair in i3 negative 1 क्या answer देते वेटा कितने loan pair हो गए nine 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 answer देते आप nine that is all from the 11th class अगर 11th class में अच्छे से पढ़ा होता तो इतना energy हमें लगाने की जोड़ती नहीं थी जो तो सीदा आप हम बोल देते रहासर हो रहा था अगर बेटा मैं इसी को यह कह जाता कि loan pair at central item क्या answer आता बेटा free free अगर मैं इसी question को ऐसे करता बेटा actually पहले कभी नहीं बोला था मैंने आपको यह लेउन था आपकी कमजोर है लेकिन जिस में जिस दिन मैंने आपको parents meeting किया तो मुझे बड़ा बदर शोक लगा कि यह लेउन था बहुत सारी चीज़ आपकी बड़ी end clear है कभी मैं इतना stress देता हूं बदर पीछे ले जाता हूं हलांकि मुझे 12 करना हो तो बड़ी जल्दी करवा के आगे बढ़ जाओं लग मुझे लगता है कि 11 था मुझे पता लगा कि 11 था मुझे पता लगा कि 11 था बहुत सारी पार्ट कमजोर है अगर यह question बड़ा ऐसे आया था loan pair at side item क्या answer होता बड़ा देखो जैसा question जैसा answer होता न एक और total पूस्ता तो कितना आ जाता total nine clear बड़ा कोई doubt तो नहीं है आप जैसे मैंने आपको यह question ऐसे किया होता बड़ा जिसारा आप में chapter end जो मैंने आगे class ending पर ले जाने के लिए कुछ questioning कर रहा हूं जैसे मैंने बड़ा आपको यह question करता जैसे क्पुछ शवन्पोंपेर आपने कים मैंने केor लोविन केर आपकोफें यह X-E-O-F-2 and X-E-F-2 ये कोस्चिन दिया वे रहे देखो वन वाई वन सोल करो पहला एक्जाम्पल सपोस क्या लिया हमने X-E-O-F है ना hybridization का formula क्या होता है वेटा हमारा valence electron plus monovalent atom positive charge है तो minus करना है और negative charge है तो plus करना है वेटा divided by 2 करना है divided by इसको हमने 2 करना है अब divided by 2 करना है आपने तो divided by 2 करना है एक बात एक हो वेटा कि valence electron जिनों ने जिनों कौन सी gas है noble gas है ने noble gas में valence electron कितनी होते है वेटा 8? Yes sir तो valence electron किलिए हो गए वेटा मारा अब आजाओ monovalent atom तो oxygen तो count करने नहीं है fluorine count करने है तो monovalent atom कितने आगए आपके पास 2 positive charge तो है नहीं CB 0 negative charge भी है नहीं 0 तो hybridization निकालो बेटा क्या होगा H valence electron SP 3D तो वापिस देखो 5 वाला आगया 5 वाला hybridization मतला SP 3D अब SP 3D में तो 2 तो fluorine होगे बेटा तो इंट्रेस्टिंग है कितना मदेदार आची है देखो आपको total hybridization आगया 5 SP 3D लेकिन fluorine तो तो भी बनाने हैं 2 तो क्या होगे single board fluorine होगे 1 oxygen attached है oxygen double bond attached होता है तो 2 ये और 1 ये तो total 3 होगा ना solution total sum कितना ना चीए 5 5 का मतलब 2 और 1 3 होगे तो इसका मतलब 2 क्या आजाएंगे मेरे पास loan pair अच्छा बेटा चलो loan pair भी होगे अब मुझे shape बनानी है जखो F3 of 2 अब जो सबसे ज़्यादा इसका मतलब SP 3D hybridization आगया ये तो clear होगे ना XC के साथ 5 bond बनाने 3 SA और 2 SA मतलब ये equatorial position होगे और ये वाली exhale position होगे ठीक है अब हमें क्या करना है इसमें single bonded fluorine double bonded oxygen और 2 loan pair तो सबसे ज़्यादा रिपल्शन कोन करेगा इन तीनों में? लॉन पर अक्सिजन multiple bonded double bonded oxygen आगया ये ये क्या होगया मतलब multi multiple bonded produce most repulsion most repulsion है तो occupy कहा होगा बेटा ही? occupy at कौन सी position पे? equatorial equatorial सबसे पहले तो उसको रखना है equatorial उसके बाद कौन करेगा देखा अब रहें क्या किया आगया आपके पास? लॉरीन और? long pair long pair तो फलॉरीन और लॉन पेर में ज़्यादा रिपल्सन कौन क्रिएट करेगा बटा? कि दो में single bonded लॉन पेर अब ये करेगा long pair long pair क्या क्या करेगा बटा? produce more repulsion तो इसके बाद आप इसको रखोगी तो सबसे आप structure बनना चाहरे हो तो zero सबसे ज़्यादा repulsion जो कर रहा है multiple bond, produce, most, repulsion, occupy अब उसके बाद two lone pair है तो वह भी position पर रखो आपका ये position equatorial, ये position equatorial, ये अब ये complete होगा आप जो बच गया उसको एक्जेल पोजिशन पर रखो बेटा क्योंकि लोन पर ज़्यादा repulsion करेगा तो 80 डिग्री पर 190 डिग्री भी तो रहेगा नहीं 90 डिग्री पर नहीं रहेगा तो फ्लोरीन थोड़ा सा ये structure लेकिन मेरा question तो ये भी नहीं था बेटा एकसी और एकसी और एकसी और पहले एकसी और तो को solve कर रहे थे ये पार्ट ए आ गए तो एकसी ओफटू का structure देखो आप यहां तक ले आए बेटा अब एकसी ऐफटू में ध्यान दो बेटा मतलब जो दिखता है ना competition में वो होता नहीं दिखता नहीं है अब हुआ क्या अब यहां पर देखो अब यह फ्लोरीन आगयों आप हमें तो इसमीं लोन पेर मताने में एगा सैंट्रल एटम के लोन पेर होते तो कुसतना अंसर होता ना तू 10 तू तू तो तू चाहता लोट्र आठ तमांसर कितनी आता आठा तो इसका पार्ट इक और भी तो दिया वे ने दूसरा पार्ट के दिया वे ने आपने ज्यांग दिया हो तो XCF2 XCF2, B पार्ट देखे XCF2, B आप देखो हाइबडाय से निकालेंगे तो वेलेंश इलेक्ट्रों गिनोन का एक दो मोनो वेलेंट अटम तू बाई टू तो फाइब आगे ना XC3D अब XC3D में फ्लोरीन तो दो ही है तो दो तो जो फ्लोरीन हो गए इसका मतलब बाकी और कोई नहीं है तो थ्री क्या होगे मेरे पास लोन पेर लोन पेर होगे ना तभी तो फाइब कसम आएगा अब मैं अगर नॉर्मल स्ट्रेक्चर सोचू तो वह ऐसे होने चीए लेकि इसमें लोन पेर और रिपलसिव है लोन पेर है तो थ्री लोन पेर पेर रखने होंगे तो वान तू रिपलसिव है तो थ्री लोन पेर पैर रखने होंगे तो वान तू रिपलसिव है तो थ्री लोन पेर पैर रखने होंगे तो वान लेचे एक पिर रेचे नाब एक है? अब यूनो फ्लोरीन का वैलेंस एक्टरों कितना होता है? सिख थेवन होते हैं सेवन जिसमें से एक ही तो बंडिंग में गया है? इनके पास कि लोन पेर हुग है? यूनोंगर त्री लोन पेर है? देखो, नाइन आ रहे हैं, हाँ, बटा अंसर, XCF2 में टोटल लोन पेर देना है, तो किसना आ जाएगा, नाइन, हाँ, ये कहता है, लोन पेर है, सेंट्रल एटम, सेंट्रल एटम तो ये रहा, तब आंसर कितना देते हैं, आप, त्री, त्री आ जा जाते हैं, नादर वे पॉर्पॉर्शन कैसे होगा, मिलाके पढ़ा रहा हूँ, इस वक्त में आपको, कर लोगे ऐसे प्रोलम, ये सर, तो आपने जब भी SP3D हाइबराइशन देना है, तो बटा, उसको आपने एक्जियल पोजिशन पे रखना है, आपने, एक्जियल पोजिशन पे करके, और फि ये तो चलो हमारे पास, जो कॉश्चन आगे साइड में, हमने कर लिए, आगे पी ब्लोग वाला काम कर दिया, जिससे जल्दी सी खतम हो जाए पी ब्लोग हमारा, लेकिन हमारा पॉइंट गया था, हमने नाइट्रोजन के कमपाउंड किये रहे बटा, कि NCl3, PCl3 कैसे आपके बनाएंगे, तो वह अराम ने कॉइंट किया था, यह वह वहाला, कि हमारे पास हीलाइट्स दोग बनेंगे, वह हीलाइट्स हमारे पास, PCl3, PCl5 बन सकते हैं, लेकिन उसमें भी हम बता सकते हैं, कि वही जो नाइट्रोजन के, जो हलाइट्स हैं, त्राइ हलाइट्स वो जनरली अनस्टेबल हैं, एक ही स्टेबल है, नेफ्स्री, और बाकी सारे आइनिक हैं, एक ही कोवलेंट है, वो बी आर, एस्टी है, लियर? अब यहीं पर आपसे एक कोशन और कुछ़ाजास करेंगा, आपसे ये तो चलो शेप से रिलेटिट कॉश्चन हो गया आपसे या आपका PCL3, PCL5 बन रहा है, हाइवडाइशन क्या है उससे रिलेटिट कॉश्चन आ गई देखो अब अगर मुझसे ये पूछा जाए हाइड्रोलिसिस सब्सक्राइब है हाइड्रोलिसी तो PCL3 एंड ASCL3 मैं कहुंगा हाइड्रोलिसी तो PCL3 गिव्स H3 PO3 एंड आर्सलिक जो देगा गिव्स AS OS 3 दोनों में फरक क्या होगा इसका इनफेक्टर 2 होगा और इसका इनफेक्टर 3 होगा नाम दोनों कि स्थेम होगे इसका नाम होगा S3PO3 है तो इसको बोलते हैं हम FOSPORUS ऐसे और इसको हम नाम देंगे आर्सिन असे लेकिन इसका इनफेक्टर 2 आ रहा है इनफेक्टर मतलब रिप्लेसेबल आइडरोजन 2 आ रहे है इसमें रिप्लेसेबल आइडरोजन 3 आ रहे हैं आशनेसेदे में इस फॉस्पोर ऐसेदे नफेक्टर 2 यो आ रहा है इसमों बोलेंगे दियो टू रूटो मेरेंदे ऑर्गेनिक वाला एक concept काम करेजी आ बटा इसके इसके इंदर रॉटो मेरेंदे एक ऐसे वह बटा रिप्ल कि अपोज मिझे PCL3 का है आइडर्रीस करें है इस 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 देखने में से लगता है PCL3 आडर्रीस करें हो HOH HCL बाहर निकल गया और इधर POS3 को देखने नेकर POS3 का ये रियल स्ट्रॉक्ट्चर निया ये निया नेट प्रोड़क्ट ये निया होता क्या है कि POS3 में P जैसे आपको OH OH एक लोन पेर और OH होता है तो होता क्या है कि यहां टोटो मेरिजम वाली रेक्शन आगे बढ़ जाती है टोटो मेरिजम मतलब ये H पोजिटिव ये क्या करता है ये इस P के पास आ जाता है और ये जो है लोन पेर ऑक्सिजन के पास रहा है मतलब इस कंसेट को बोलते है हाईडोजिन कूट के ऑक्सिजन से फॉस्परस पर आ जाता है तो इसको हम बेटर टोटो मेरिजम में जाता है लेकिन यहां इन और्गनिक का भी एक एक जामपल है इसलिए यहां पर क्या होगा टोटो मेरिजम में क्या होगा हो पिडिए ऑगन इसमें इसमें यहां अच्रियल स्ट्रेक्टर रूट होती är यह आपका स्टीजरिव फॉस्पोर से a हॉस्पोर सए यह तो फॉस्पोर से इसलिए में जो रिकलिसेबल हाटरुजिन होते हैं दो होजएंगे जो O के साथ है छोता वही तो replace होगा उपोगा बस प्षक्क्र कजिए ही और इसका रीजरी हिओता है कि oxygen का 2P और इसका तो मेर नच वंही защbands खिक candle बट अगर हम यही केस पोस्फोर्स ऐसिल की वज़ा आर्सेनिक स्वास्फोर्स के बाद लेक्स्ट मेंबर का लेते हैं तो रियक्शन देखने में तो बटा सिंपल लगती है हमें सेम लगती है एस एल त्री इसकी रियक्शन हम आइडूलिसिस करते है वाटर के साथ बटा देखने में तो यही लगता है इसली एस्टेल निकल गया एस ओएच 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 जो आएगा अगर हम देखें इसका स्ट्रेक्चर बनाएच तो आर से नि ओएच अगर है प्रेक्च ओएच ओएच e और यह लगता है यह पूग्वेश्टेव वाला इधर नहीं आपाता है इसका रीजिण यह है कि इसनी कि इसका टूपी ओर्विटलोथा है और इसका पारपी होते है टूपी और पारपी जो है तो पाई बोन नहीं बना बाते है, because यह अनफेक्टिव ओर लेपिंग होती है, तो यह तो इधर जाजा जाता है, इधर कम जाता है, यहां पर अगर बना भी लें, आज से ने, यह बोन एच इधर ले आएंगे, जैसे पहले ले आएंगे, तो एच डबल बोन हो जाएंगे, त अजसे पढ़ता है, और यह आपका more stable होती है, तो जो आपके पास यह वारा होता है, तो इसलिए आप अगरदाएज बोलते लोगों, और O के साथ वारा हरेका हैज निकलता है, इसलिए एन फेक्टर करते हो, इसलिए नर्टर 3 कंसिऩडर करते हो, इसको बोलते हो हाइट को बना आर्सीनिस अजया आपका आर्सीनस एसीड का तरी होता थी तीने प य Опर निकल सकता यह वार आम निकल सकता यह उस्पयान चाल कि इंधर जाता है निया रयक्शें गदर याता है और अगर FASFORUS में करोगी तो तो उसके टोटो मेरिसम होती है ये टोटो मेरिसम इसमें डोमिनिन नहीं होती है क्रोस को गोग और इसलिए ASOS 23 का एंगर मत्री बट पी एच ओ स्ट्राइज का श्ठेट्टर जो दिखता है वैसा होता नहीं है उसमें ऐसा होता है दो ओ एच ओत है इसलिए रिप्लेसेबल आपका पूर रहा जाता है अर्चिदे सा सिव में ख्री दोनों का हाइड्रोलिशिस प्रोड़क्स हमारा अलग लेट्स पोल अबाउट दा तूड़े टोपिक सी यू वेर सुन फो नेक्स टाइप देखो इन ओर्गिनिक है इन ओर्गिनिक में कि वेटर कि अग्यू कर से कि उड्यू एट लगर टो अ कि वेटर कि अवें लेग्यू बखे लेग्यू ए। लें बाइट जिआ लेग्यू